जाओ, होटल मैनेजमेंट, वोकेशनल कोर्सेज के लिए आप चले जाओ। तो ये चीज हर परिवार की कहानी घर घर की है बेसिकली। लेकिन पिछले कुछ समय से यूपीएससी में बहुत बदलाव आ रहा है। यूपीएससी जो है वो एक बहुत ही, एक तरह से कहते हैं यंग ब्रेन ढूंढ रहा है, जो, जो है इसके माध्यम से वो नए नए तरीके लेकर आ रहा है और सर्विस में जो उनकी योग्यता उस पर बहुत फोकस किया जा रहा है, उस तरह की ट्रेनिंग पे बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। बहुत पिछले कुछ समय से जो पढ़े लिखे परिवार हैं जहां पर जागरूकता पहले आती है, एक नया ट्रेंड देखने को मिला। वो ट्रेंड ये देखने को मिला है कि पहले अगर कुछ समय पहले की बात करें तो हार्डली दो लाख ढाई लाख बच्चे जो है upsc ki taiyari किया करते थे। अब क्या हुआ कि धीरे धीरे ऐसा समय आया कि इसकी जो संख्या है आठ लाख, फिर दस लाख, बारह लाख, तेरह लाख लोग फॉर्म भरने लगे और बहुत बड़ी मात्रा में जाने लगे। खासतौर पे अगर हम बहुत ध्यान से देखें तो कोविड के दौरान जिस तरह से प्रशासन ने बेहतरीन काम किया, कोविड मैनेजमेंट का काम किया, अगर आज का न्यूज़पेपर आपने पढ़ा होगा तो उसमें लाखों लोगों की जिंदगियां, जो वैक्सीन का प्रोग्राम चला, शासन प्रशासन ने लोगों को घरों से निकलने से रोका, उस तरह से हमारे यहाँ उतनी तेज कोरोना की लहर नहीं स्प्रेड कर पाई। अगर वो स्प्रेड कर जाती तो भारत में जो है मौतों का आंकड़ा बहुत ज्यादा होता। तो सरकार के प्रयासों और सबसे बड़ी बात प्रशासन के प्रयासों से, जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके प्रयासों, चाहे वो मेडिकल एडमिनिस्ट्रेशन हो, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन हो, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हो, यानी वो जो आईपीएस अधिकारी, आईएएस अधिकारी या उनके अंतर्गत जो मातहत हैं, उनके माध्यम से बहुत ही ज्यादा बेहतरीन काम हुआ और भारत ने लाखों मौतों को रोक लिया। आपने भी ये पढ़ा होगा, डेफिनेटली पढ़ा होगा। तो पिछले कुछ समय से जिस तरह से ये भी देखा गया कि बहुत अच्छी जो प्राइवेट जॉब्स हैं वो डाउन हुई और तमाम तरह की, तो एक आकर्षण जो था इसका और ज्यादा पावरफुल हुआ। और सिर्फ ये नहीं कि नौकरी की सुरक्षा है, ये देखा गया कि जो इनोवेशन है, रिस्क मैनेजमेंट है, तमाम तरह के मैनेजमेंट्स हैं, उसमें जो ये ऑर्गेनाइजेशन है बहुत अच्छा कर रहे हैं। मतलब वो जो कहते हैं कि वो एक लाल फीता शाही बाबू पेट निकाल के बैठा हुआ है, काम रोका, इससे कहीं अलग एक नई इमेज बनी। बहुत ही त्वरित रूप से काम करना, बहुत ही सेवाएं प्रदान करना, लोगों की सुरक्षा और राशन पहुंचाना, धन पहुंचाना, तो ये सारी चीजों में जो एक नया इमेज बनकर आया। अभी आपने देखा जैसे भारत का नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड जो मैनेजमेंट जो हमारी आर्मी है या उसका हिस्सा है, तो वो आपने जाके देखा कि तुर्की में कितना त्वरित रूप से अभी देश दुनिया के लोग सोच रहे थे और 24 घंटे के अंदर भारत का जहाज ऑपरेशन दोस्त के अंतर्गत लॉन्च हो गया और वहां पर एक हमारी गजब इमेज बनी है, जबरदस्त ऑपरेशन दोस्त के अंतर्गत हम पूरी दुनिया में छा गए, पूरी दुनिया हमारी प्रशंसा कर रही है कि जिस रूप में हम जो वहां जाकर हमने काम किया। तो एक ये सेवा जो है अपॉर्चुनिटी बहुत देती है बियॉन्ड द होराइजन। उसमें आपने देखा कि डॉक्टर भी थी, मेजर भी थे और तमाम तरह के लोग, इंजीनियर भी थे, तमाम तरह के लोग थे जो उसके पार्ट में थे। तो यानी जो ये लोक सेवाएं होती हैं ये बहुत बड़े होराइजन पे हमें काम करने की ताकत देती हैं, हमें परिवर्तन लाने की ताकत देती है। अगर आज तुर्की भारत को एक अलग नजर से देख रहा है या पूरी दुनिया का मीडिया भारत को एक मानवता के रक्षक के रूप में देख रहा है, तो वो असली जो इसका श्रेय जाता है वो हमारे जो एनडीआरएफ के जो लोग हैं, जो हमारे जो जवान गए वहां पर, जो हमारे लोग गए वहां पर, उन्होंने अपने आप को तकलीफ में डालकर, मुश्किलों में डालकर वहां जिस तरह से लोगों की मदद की, वो एक बहुत ही काबिल तारीफ हमारा जो है इनिशिएटिव रहा। तो अब ये जो देखने की चीज है वो ये है कि अभी जो लोक सेवाएं हैं, जो पब्लिक सर्विसेज है, वो एक नया डायमेंशन ले रही है, वो त्वरित है, वो फास्ट है, वो परिवर्तन कर रहा है। तो अगर उन सभी के लिए जो इन परंपरागत चीजों से आगे हटकर कुछ और भी सोच रहे हैं, ये इसके साथ साथ भी सोचा जा सकता है, तो वो लोग जो चाहते हैं कि समाज में मेरा जो है वो परिवर्तन में मेरा भी हिस्सा हो, मैं भी जो है कुछ कर सकूं, या मैं बदलाव का हिस्सा बन सकूं, या मेरे अंदर है कि मैं परिवर्तन लेकर आ सकूं, कुछ जो है चेंज कर सकूं। अगर आप किसी गरीब बच्चे को कूड़ा बीनते हुए देखते हो और आपके मन में यह है कि इस बच्चे को एजुकेशन मिलनी चाहिए, तो एक होता है ओहो इस बच्चे को एजुकेशन मिलनी, बेचारा गरीब है, और एक मन ऐसा होता है जिसके अंदर व्यक्तित्व ऐसा होता है कि नहीं, मैं पहुंचूंगा प्रशासन में, मैं जो है अपनी इस चाहत को जमीन पर लेकर आऊंगा, तो यानी परिवर्तन मैं करके रहूंगा। एक किसी आपने ठंड में किसी गरीब को फुटपाथ पे जो है वो आ, आ, सिकुड़ते हुए देखा है, ठिठुरते हुए देखा है, तो आपके मन में होगा कि इसको भी रैन बसेरा मिलना चाहिए, इसके सर पे भी छत होनी चाहिए, ये मैं काम करके दिखाऊंगा। तो ये जो परिवर्तन की चाह है वो सभी जितने भी हमारे नौजवान जो हैं, लड़के लड़कियां जितने भी हैं, अगर उनके मन में आपको ये लग रहा है कि उनके अंदर एक परिवर्तन की चाह है, उनके अंदर एक बदलाव की चाह है, वो सिर्फ चच्चा नहीं करते कि बेचारे हैं या ये दया नहीं दिखाते, वो उनके अंदर एक है कि मैं इस परिस्थिति को बदल के दिखा दूंगा, मैं इस परिस्थिति में बदलाव ला सकता हूं, तो वो एक जो है विकल्प के रूप में यूपीएससी को भी, आईएएस को भी पैरेलल जो है आ, समझ सकते हैं। यानी इस करियर के साथ साथ आईएएस का भी जो है पढ़ाई चल सकती है आफ्टर ट्वेल्व। बस उनको सिंपल सा एक डिसिप्लिन, अनुशासन और अपने जो लक्ष्य है, अपने जो मकसद है, उसके साथ उनको हमेशा एक जुड़ाव महसूस करना पड़ेगा, एक लगाव महसूस करना पड़ेगा। यानी अगर जब वो ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो एक पहले परंपरा हो कि भाई पहले ग्रेजुएशन कर लो फिर आईएएस वाईएस के बारे में सोचना, लेकिन जिस तरह से कंपटीशन का स्तर बढ़ता चला जा रहा है, जिस तरह से मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं, उस तरह से एक चीज समझ में आ रही है और वो ये समझ में आ रही है कि अब अगर हमने जल्दी तैयारी नहीं शुरू की तो आगे कंपटीशन में हमें अपनी जगह बनाना बहुत मुश्किल होगा। और ये देखा जा रहा है कि जो भी कम उम्र में तैयारी कर रहे हैं या सेलेक्ट हुए हैं, या भारत में आपने देखा होगा उनकी फोटोज आप लगाते हो, आप उनके बारे में बात करते हो, तो उसमें बार बार जिन लोगों का नाम आ रहा है कि भाई ये बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो वो बेसिकली जो है वो बहुत कम उम्र में अपना दिमाग लगा लेते हैं कि मुझे भारतीय सिविल सेवा का हिस्सा बनना है, पुलिस सेवा का हिस्सा बनना है, और वो उस पर लग जाते हैं। तो आपको यहां पर पैरेलली, जैसे मान लीजिए आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, मेडिकल कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, कुछ भी अगर आप कर रहे हैं, तो आप पैरेलली जो है वो सिविल सेवा के बारे में सोच सकते हैं और आफ्टर ट्वेल्थ ही इसकी तैयारी में लग जाएंगे। और आज की डेट में बहुत से ऐसे जागरूक माता पिता हैं जिनका फोन आता है मेरे पास कि हम अपने बच्चे को अभी से तैयारी में लगाना चाहते हैं ताकि वो ग्रेजुएशन खत्म होते होते बहुत ही अच्छे तरीके से इस सेवा का हिस्सा बन सके।
राइट। तो कारण यह है कि यहाँ पर जो है यूपीएससी में आपसे कोई ग्रेजुएशन के मिनिमम मार्क्स नहीं माँगता है, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हो। और जो इसकी किताबें हैं एनसीईआरटी, एनआईओएस, ये सब आसानी से उपलब्ध हैं, बस आपको अपना ध्यान लगाना होगा। और अगर आपके अंदर प्रशासनिक अभियोग्यता, आप पूछें कि मेरे अंदर सबसे बड़ी चीज क्या होनी चाहिए आफ्टर ट्वेल्थ, तो मैं उसका जवाब दूँगा कि वो कौन सी चीज, क्या मैं बहुत पढ़ाकू हूँ, क्या मैं बहुत अमीर हूँ, या मैं बहुत ही गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, या बहुत टॉपर हूँ, तभी मैं आईएएस की तैयारी कर सकता हूँ? नहीं, मैं इसका जवाब दूँगा इन सब में आपकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं आपको चाहिए। आप अमीर घर के हो इसकी कोई गारंटी नहीं है, आप जो है बहुत ज्यादा कोई चीज चाह रहे हो इसकी भी कोई गारंटी नहीं है, आप बहुत, अ, अ, गोल्ड मेडलिस्ट हो इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। तो सर मुझे क्या वो एक ऐसी चीज चाहिए जिसके बारे में मैं ये तय कर सकूँ कि मुझे यूपीएससी में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? आप में से कितने लोगों का ये सवाल है कि वो कौन सी ऐसी चीज है जो अगर मेरे अंदर होगी तो उसी के हिसाब से मुझे यूपीएससी में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? मैं हिंदी माध्यम से हूँ, इंग्लिश माध्यम से हूँ, अमीर हूँ, गरीब हूँ, प्रिविलेज हूँ, नॉन प्रिविलेज हूँ, इससे कोई मतलब नहीं है। आप में से मुझे बताइए ये कितने लोगों का सवाल है कि सर मेरे अंदर वो कौन सा ऐसा गुण होना चाहिए, एक एसेंशियल गुण जिसकी वजह से मैं ये तय कर सकूँ कि मुझे सिविल सर्विसेज में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। कितने लोगों का, मुझे चैट बॉक्स में बताएँ सभी लोग, कितने लोगों का कि वो एक ऐसी चीज जिसके बिना आपका काम ही नहीं चलेगा। सभी लोग, हाँ जी। किसी ने कहा बदलाव, बदलाव की क्या परिभाषा है, थोड़ा धैर्य से जवाब दो। कितने लोग, मुझे सबका चाहिए, कितने लोगों को लगता है कौन सी वो एक चीज, ओनली वन थिंग, वो आपकी भाषा नहीं, आपका पैसा नहीं, आपका गोल्ड मेडलिस्ट होना। आप कहते हैं कि साहब मैं तो सेकंड डिवीजनर हूँ, मैं कैसे जो है आईएएस के बारे में सोच सकता हूँ, फलाने ने कहा कि वो आईएएस में टॉपर ही केवल आते हैं। कितने लोगों को ऐसा लगता है कि वो एक चीज क्या हो सकती है? चलिए और लोग मुझे बताइए, कमान, और लोग जानना चाहते हैं, हाँ या ना? किसी ने लिखा पॉजिटिव अप्रोच, किसी ने लिखा अवेयरनेस, किसी ने लिखा लोगों की मदद करने की इच्छा शक्ति, किसी ने कहा, कई बार मैंने कहा एजेंट ऑफ चेंज। ये सारे नाम आपने लिए। कितने लोग जानना चाहते हैं वो एक चीज जो आपके अंदर होनी चाहिए?
जहां आप तय कर सकें कि मैं आईएएस या आईपीएस बनने के योग्य हूं, मुझे इस सर्विस में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। और आप लोग, जब मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा, अभी सिखाऊंगा, तो आप मुझे बताइएगा आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनके अंदर ये गुण वो पाते हैं या वो सीखना चाहते हैं। रेडी? हाँ जी, तो चलिए मैं आपको इसके बारे में बताता हूं, ठीक है, इसके बारे में बताता हूं। वो एक चीज क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रशासनिक अभियोग्यता, अभियोग्यता, एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड। वो एक चीज जो वो एक्चुअली में देखते हैं इस पूरा जो प्री मेंस इंटरव्यू में ये जो सारा काम होता है, ये बेसिकली क्या चीज चेक करते हैं, जरा इसको ध्यान से देखो। प्रशासनिक अभियोग्यता, बहुत ही बहुत ध्यान से इसको समझना। प्रशासनिक अभियोग्यता, अगर आज इसको आप समझ गए तो आज आप अपने आप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मुझे अंदर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। मैं इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहा हूं, इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा हूं, मुझे वही करना चाहिए। मैं मेडिकल कर रहा हूं, मुझे वही करना चाहिए। या मेरे अंदर प्रशासन की कोई चीज, उसके बारे में बात करता हूं, प्रशासनिक अभियोग्यता। प्रशासन वर्ड, यहां दो शब्द हैं, प्रशासन और अभियोग्यता, राइट। तो चलिए जरा समझते हैं प्रशासन। प्रशासन जो होता है वो एक ऑर्गन की तरह काम करता है, ठीक है, एक अंग। जैसे अगर मेरा हाथ है तो इस पेन को पकड़ने का काम कौन कर रहा है? ये उंगलियां कर रही हैं, हाथ कर रहा है, इसको बल मिल रहा है, मैं इसके माध्यम से राइटिंग कर रहा हूं। मेरा दिमाग जो है वो क्या है? शासन है। मेरा दिमाग सोच रहा है कि मुझे लिखना चाहिए या मुझे इस कुर्सी को उठाना चाहिए या सामने पानी का ग्लास है वो मुझे उठाना चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरा दिमाग मुझसे कह रहा है मुझे प्यास लगी है तो मुझे ये ग्लास उठाना चाहिए। लेकिन इस ग्लास को उठाने का काम कौन करेगा? और वो काम करेगा मेरा हाथ। हाथ जाएगा, उसको सही तरीके से ग्रिप करेगा, उसका अंदाजा लगा, हो सकता है कोई भारी जग हो मेरे हाथ से ना उठ रहा हो, तो वो अपनी शक्ति का आकलन करते उसको क्या करेगा, उठाएगा और उसको मुंह तक लेकर आएगा। कहां तक? कान में भी नहीं डालेगा। ऐसा नहीं कि ग्लास उठाया और कान में डाल लिया, सारा पता चला बहरे हो जाओगे। कहां पर कौन सा अंग, वो क्या होगा, मुंह। तो उससे क्या होगा, वो पानी हमारे जो है शरीर के अंदर जाएगा और हमारी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। यानी ये पूरा जो मैकेनिज्म है वो प्रॉपर, मेरे हाथ को आदेश मिला, कहां मैंने आंखों से देखा कहां मेरा पानी उपलब्ध है, कितना है, उठाया, ठीक है, और जहां उसको पहुंचाना चाहिए वहां उसको पहुंचाया, तो मेरा टास्क पूरा हो गया। अब भारत सरकार चाहती है कि भारत की आर्थिक प्रगति हो, भारत में इनोवेशन हो, भारत में गरीबी दूर हो, लोगों को जो है वो हर घर, महिलाओं को चूल्हा ना फूकना पड़े, वहां पर उनको जो है स्वच्छ ईंधन मिले, बहुत सी हर गांव जो है वो सड़कों से जुड़ा हो, जो हमारी माताएं बहनें हैं उनको हॉस्पिटल में डिलीवरी की सुविधा हो, तो तमाम तरह की चीजें जो है गवर्नमेंट चाहती है, गवर्नमेंट ऐसा सोचती है, बजटिंग तय करती है। लेकिन जमीन पर जो है ज़मीन पर उसको ले आने का काम कौन करता है? प्रशासन करता है, एडमिनिस्ट्रेशन करता है। ठीक है, प्रशासन बेसिकली उसी के अकॉर्डिंग अंग, जैसे कोई इनकम टैक्स ऑफिसर हो तो इनकम से रिलेटेड बात करेगा, कोई डीएम है वो प्रशासन पे जो है अपना पूरा फोकस रखेगा, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन पे बात करेगा, जो आईपीएस है वो जो है वो पुलिस प्रशासन पर अपना पूरा फोकस करके रखेगा। सबके अपने अपने काम होते हैं, याद रखिएगा। तो प्रशासन जो होता है वो बेसिकली एक डायनेमिक, अब मैं तुमसे बात करने जा रहा हूं, डायनेमिक यूनिट होती है। तो डायनेमिक यानी परिवर्तनशील, गतिशील जो है वो यहां पर सेगमेंट होता है। और जब आप गति करते हैं तो आप परिवर्तन करते हैं, जब आप गति करते हैं तो परिवर्तन। जैसे मैं अभी यहां खड़ा हूं तो मैंने गति की और अब मैं कहां आ गया, यहां आ गया, तो मेरी अभी की जो पोजीशन है वो पहले की पोजीशन से क्या है, चेंज है, मैं आगे की तरफ बढ़ गया। हां या ना, समझते जाना, बड़ा गहरी बात कह रहा हूं। आज आप तय कर सकते हो कि आपको आईएएस बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। तो क्या होगा, जब डायनेमिज्म होगा तो आपके अंदर गतिशीलता आएगी, परिवर्तन करेंगे, आप अपनी स्थिति को चेंज करेंगे। और जब आप मूवमेंट करते हैं, तो भाई मैं अगर सोचता रहूं हाय मैं मेरी बॉडी उठ के वहां से वहां चली जाए, नहीं हो सकती। आपको क्या करना पड़ेगा?